ओम्ती पुलिस ने दो शातिर वाहन चोरों को गिरफतार किया है। इनसे बूश्टाज के बाद नागपूर कटनी और जबलपूर के अलग-अलग शित्रों से चोरी किये हुए नौ दुपहिया वाहन और एक वाहन के पार्ट्स बरामद किये गए हैं। पुलिस के मुताबिक दोनों लंबे समय से दुपहिया वाहनों की चोरी कर रहे थे। इनसे जब्त वाहनों की कीमत लगभग 6 लाग रुपए है। ओम्ती पुलिस ने गढ़ा शित्र के रहने वाले दो शातिर वाहन चोरों को गिरफतार किया है। क्राइम ब्रांच की टीम के साथ पकड़े गए ये शातिर वाहन चोर, पवन पटेल और सल्मान बंगाली लंबे समय से दोपहिया वाहनों की चोरी कर रहे थे। पुलिस ने इन्हें सिविक सेंटर शेत्र से हिरासत में लिया और जब इनसे पूश्ताज की तो जबलपूर के तीन अलग अलग थाना शेत्रों के अलावा इन्होंने नागपूर और कटनी जिले से भी दोपहिया वाहनों की चोरी करने का जुर्म कुबूल किया। इनसे पूश्ताज के बाद पुलिस ने नौ दोपहिया वाहन और एक वाहन के पार्ट्स बरामत किये हैं जिनकी कीमत लगबग 6 लाख रुपए है। पुलिस ने इनके पकड़े जाने की सूचना पड़ोसी जिले कटनी और नागपूर पुलिस से भी साजह की है। साथी इनसे जब्द किये गए वाहनों के समंद में जिले के समंदे थानों को भी जानकारी दी है।